आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि बाबा रामदेव अपने नेचुरोपैथी सेंटर yoggram जो कि हरिद्वार में है तो खाने में क्या देते हैं। जब आप जानेंगे, मैं खुद वीडियो में आपको अभी दिखाऊंगी कि आपको नाश्ते में, लंच में, डिनर में क्या मिलता है और कितना मिलता है, ये देखेंगे ना तो आप सोच में पड़ जाएंगे अगर आप yoggram आने वाले हैं। कई लोगों से बात हुई है, खाने का यहाँ पर लोगों को प्रॉब्लम होती है क्योंकि उनका कहना है कि yoggram में खाना बहुत ही कम दिया जाता है, जितनी भूख लगती है ना उससे कम दिया जाता है। एक तो खाना सात्विक होता है, सेंधा नमक का खाना होता है, वो भी बहुत ही कम मात्रा में दी होती है। कई लोगों को तो लगता है कि नमक ही नहीं डली। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि लंच में आखिर मिला क्या है। तो ये देखिए, ये है लौकी की सब्जी है और ये है सूप और ये है परवल आलू का मिक्स सब्जी। बस लंच में इतना ही खाना मिला है, ना कोई रोटी, ना दलिया, ना खिचड़ी। ये तो कम से कम मिलना चाहिए, जो चार पांच रोटी खाता हो उसको अगर रोटी सब्जी या चावल खिचड़ी दलिया कुछ नहीं मिलेगा तो उसका पेट कैसे भरेगा। अगर एक महीना यही खा के रहना पड़े तो बगल वाली आंटी को देखिए सिर्फ फल मिला है, चलो इनको तो कम से कम सब्जी सूप तो मिल गया, आंटी बेचारी सिर्फ फल खा के पेट भरी लंच में। तो सोच में ही पड़ जाते कि इतना कम खा करके कैसे रहेंगे। ये भैया बता रहे थे बहुत भूख लग रही थी, ये तो कह रहे कम से कम दो रोटी तो दे दे, घर में छः छः रोटी खाते हैं, यहाँ पे एक भी रोटी नहीं मिली है। तो इनके लिए बहुत टफ पड़ रहा था yoggram में रहना, खाने का इशू आ रहा था। तो yoggram में डॉक्टर उतना ही खाना लिखते हैं और वही खाना लिखते हैं जो हमारी बीमारी को ठीक करने के लिए ज़रूरी होता है। तो नाश्ते में देखिए मिला है फल और फल के साथ मिला है ये जूस है, अनार का जूस। तो सुबह फल ही मिलता है सबको, Breakfast में फल ही मिलता है, जूस मिलता है बस। और अगले दिन का नाश्ता थोड़ा अच्छा था, फल भी मिला था और फल के साथ मिला था दही, आप देख सकते हैं पांच तरह के ड्राई फ्रूट्स भिगोए हुए, और ये अंकुरित चना है और मेथी है। आप अपने मन से जितना चाहे उतना ले सकते हैं, वहाँ पे रखा हुआ रहता है, वो डाइट चार्ट में नहीं लिखा रहता। डाइट चार्ट यहाँ पे देखिए डॉक्टर लिखे हैं और यही डाइट चार्ट लेकर के इनके पास जाना होता है, जो लिखा है और जितना लिखा है उतना ही देंगे। आपको स्क्रीन में दो वीडियो दिख रहा होगा, तो ये दो वीडियो पे क्लिक कीजिए और yoggram की सारी जानकारी प्राप्त कीजिए। मैं हूँ deepti jaiswal, नमस्कार।